Me Priyanka is describing the topic checklist या फिर परीक्षण सूची। जब भी हम कोई सर्वे करते हैं तो सर्वे करने से पहले हम टाइम टेबल बनाते हैं और वहाँ पे पहले प्लानिंग करते हैं। टाइम टेबल के अंदर हम क्या देखते हैं कि हमें किस तरीके से वहाँ पे काम करना है, कैसे क्या करना है और क्या उसके साथ में जब हम प्लानिंग करते हैं तो प्लानिंग में भी हम क्या है वहाँ पे क्वेश्चनों की लिस्ट बना लेते हैं कि हमें ये ये बातें वहाँ पे पूछनी, ये ये तथ्य हमें वहाँ से इकट्ठे करने हैं। जो भी हमारा सर्वे है उसके रिगार्डिंग, उसी टॉपिक के रिगार्डिंग हम वहाँ पे क्वेश्चन पुट करते हैं। तो परीक्षण सूची क्या होती है, जैसे हमने वहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो क्वेश्चन पूछते टाइम पे हमारा बोलने का तरीका, हमारी आवाज़ उनको सही से सुनाई दे रही है कि नहीं, यानी कि सारी की सारी चीज़ें वहाँ पे जो भी हैं उनकी इवैल्यूएशन होती है एक तरह से, यानी कि उनका रिजल्ट आता है कि हमने जो भी प्लानिंग की थी पहले वो हमारे सही तरीके से हो रही है कि नहीं, यानी कि जो प्लानिंग हमने की थी, टाइम टेबल बनाया था, वो हमारा अच्छे तरीके से सर्वे के दौरान चल रहा है कि नहीं, उसका हम बाद में रिजल्ट देखते हैं और उसी को हम परीक्षण सूची, परीक्षण का मीनिंग क्या है, वहाँ पे जो भी हम सर्वे कर रहे हैं साथ के साथ में उसका रिजल्ट कैसा आ रहा है, इसको हम परीक्षण सूची या फिर चेकलिस्ट बोलते हैं। यानी कि जो हमने लिस्ट बनाई थी वो लिस्ट हमारी सही से अच्छे तरीके से कंटिन्यूएशन में चल रही है कि नहीं, उसकी इवैल्यूएशन क्या है, उसका रिजल्ट क्या आया, ठीक है। ये क्या होता है, यह मूल्यांकन हेतु प्रश्नों की सूची होती है, यानी कि सर्वे में जो जो हमें पूछना होता है, जो भी हमने वहाँ से रिजल्ट निकालना होता है सर्वे का, उसके लिए पहले ही हम क्वेश्चनों की सूची बना लेते हैं, यानी कि क्वेश्चनों की लिस्ट बना लेते हैं कि हमें ये ये तथ्य वहाँ से इकट्ठे करने और इन इन बातों का हमें वहाँ पे पूछना है। तो इसका उपयोग कहाँ पे किया जाता है, इसका उपयोग प्रशिक्षक द्वारा, कक्षा या समूह के द्वारा या व्यक्ति द्वारा मूल्यांकन इवैल्यूएशन किया जाता है। वही बात है जो क्वेश्चन पूछने वाला है यानी कि प्रशिक्षक, और अगर हम जैसे क्लास का एग्जाम्पल लेते हैं, कक्षा का एग्जाम्पल लेते हैं, तो जैसे कक्षा में अध्यापक व बच्चे होते हैं, यानी कि दोनों के बीच में जब भी वहाँ पे क्वेश्चन और आंसर्स का कोऑर्डिनेशन बनता है तभी हम ये देख सकते हैं कि हाँ बच्चों को समझ में आ रहा है। देखो जब भी हम कोई क्वेश्चन पूछते हैं तो जितने ज़्यादा आंसर उनके मिलेंगे इतना ही हम ये देख सकते हैं कि इतना ही ज़्यादा वहाँ पे जो बच्चे हैं उनको समझ में आ रहा है। अगर बच्चे आंसर ही नहीं करेंगे तो हम, हमें ये एक तरह से ये समझ जाना चाहिए कि उनको अच्छे से समझ नहीं आया। अगर वहाँ पे कोई भी अपोजिट पार्टी नहीं है तो हमें उस टाइम पे यही मिलता है कि उनको अच्छे से समझ में नहीं आया। अगर हमें आंसर अच्छे से मिल रहे हैं तो हमने जो समझाया है वो उनको अच्छे तरीके से समझ आ चुका है। या फिर समूह द्वारा, जैसे हम सर्वे करते हैं तो सर्वे में क्या होता है, सर्वे में वहाँ पे समूह होता है, लोगों का समूह, उसमें हम क्वेश्चन पूछते हैं तो वो जितने ज़्यादा आंसर करते हैं इतना ही ज़्यादा उनको हमारे टॉपिक समझ में आ रहा और इतनी ज़्यादा वो बातें हमें बताएंगे।
या फिर जो भी वहाँ पे व्यक्ति है, जो भी कोई वहाँ पे जिससे भी हम क्वेश्चन पूछते हैं, जितना वो रिजल्ट देते हैं, जितने वो आंसर देते हैं, ये उसका मूल्यांकन होता है, रिवैल्यूएशन, ये उन, उसका इवैल्यूएशन होता है या फिर रिजल्ट होता है। जितने हम क्वेश्चन पूछते हैं उनका इतने ही ज़्यादा आंसर्स मिलना क्या कहलाता है, वहाँ पे इवैल्यूएशन कहलाता है। और इन आंसर्स का मिलना ही एक तरह से वहाँ पे चेक लिस्ट कहलाता है कि हमने जो भी लिस्ट बनाई थी वो हमारी सही है, यानी कि वो एक तरह से चेक वहाँ पे हो रही है। ठीक है, स्वास्थ्य शिक्षा में परीक्षण सूची का रूप निम्न प्रकार से होता है। जैसे क्या स्वास्थ्य, जैसे क्या हम क्या है, हेल्थ वर्कर है। हेल्थ वर्कर अगर सर्वे में जाके वहाँ पे जो भी वहाँ से इकट्ठा करना चाहते हैं, जो भी उनकी हेल्थ के रिगार्डिंग पूछते हैं, तो उसमें वो कुछ अपने पहले से ही लिस्ट बना के लेके जाते हैं। उस लिस्ट के अंदर क्या क्या होता है, भाषा सरल और स्पष्ट है। उसमें ये देख, हम पहले ये देख लेते हैं कि हमारी भाषा सरल और स्पष्ट है कि नहीं, उनको समझ में आएगी कि नहीं। एक हम क्या, हम अपनी भाषा कुछ बना लेते हैं, हम माना कि हम एजुकेटेड है, हम वहाँ पे इंग्लिश में बात करेंगे और उनको इंग्लिश आती नहीं, उस बात का फ़ायदा क्या है। इसलिए क्या वहाँ पे हमेशा भाषा सरल और स्पष्ट होनी चाहिए ताकि उनको अच्छे से समझ में आए और हमें बहुत ज़्यादा आंसर्स वो प्रोवाइड करे, ताकि हमारा जो सर्वे है वो वहाँ से, वहाँ पे अच्छी तरह से कंप्लीट हो जाए। समूह के के अनुभव से संबंधित है, यानी कि जो वहाँ पे समूह है उसका अनुभव, उन्होंने पहले क्या क्या चीज़ें वहाँ पे देखी, वो सभी अपना अपना अनुभव वहाँ पे बताएँगे, अपने अनुभव के अकॉर्डिंग ही वहाँ पे वो आंसर्स देते हैं। उसके बाद है समूह के प्रति उत्साह दिखाएँगे, जो भी हमने लिस्ट बनाई है और क्या जब भी हम सर्वे कर रहे हैं तो उस टाइम पे जो भी वहाँ पे समूह वो क्या अपना उत्साह दिखाएँगे, एक्साइटमेंट दिखाएँगे कि हाँ मैं बताऊँगा ये आंसर। ठीक है, जैसे क्लास में होता है अगर किसी को समझ में आया तो सभी कहते हैं ना कि मैं बताऊँ, तो इसी तरह से वहाँ पे भी क्या है ऐसे कहेंगे कि हाँ मैं बताऊँगा, इसका आंसर मुझे पता है। शिक्षा संबंधी साधनों का उचित उपयोग किया जाता है और क्या जो भी वहाँ जिन जिन भी जैसे हमें हम चार्ट का यूज कर रहे हैं, हम कोई और एवी एड्स का यूज कर रहे हैं वहाँ पे, उन जैसे हम टीवी पे दिखा रहे हैं या फिर मोबाइल फ़ोन में उन्हें कुछ चीज़ दिखा रहे हैं, लैपटॉप में दिखा रहे हैं, यानी कि जो भी शिक्षा के सब से संबंधित वहाँ पे साधन है उनका हमें वहाँ पे उचित उपयोग करना होता है। और अपने विचारों को नए तरीके से प्रयोग करना होता है। जो भी हमारे अंदर विचार होते हैं या फिर उनके विचार होते हैं उनको अच्छे तरीके से वहाँ पे स्पष्ट रूप से दर्शाना होता है कि हाँ आप अगर ऐसा करोगे तो ऐसा हो सकता है। समूह के प्रश्नों की प्रतिक्रिया दर्शाता है और जो भी समूह में हम क्वेश्चन पूछते हैं या फिर वो हमसे क्वेश्चन पूछते हैं तो उनके प्रति जो प्रतिक्रिया यानी कि उनके आंसर्स, जो भी उनकी प्रतिक्रिया का मतलब क्या है यहाँ पे कि हमने जब भी क्वेश्चन पूछा तो उनके आंसर्स किस तरीके दे से दे रहे हैं वो, ठीक है। तो यानी कि वहाँ पे समूह के प्रश्नों की प्रतिक्रिया दिखाता है कि उसके जो क्वेश्चन पूछा उसके रिगार्डिंग उनकी क्या क्रिया है, वो आंसर दे रहे हैं कि नहीं, ठीक है।
उसके बाद है महत्वपूर्ण मुद्दों महत्वपूर्ण मुद्दों का पुनः अवलोकन, यानी कि जो भी वहाँ पे महत्वपूर्ण बातें हैं, जो भी वहाँ पे महत्वपूर्ण बातें हैं, उनका रिव्यू एक तरह से हमें मिलता है। यानी कि जो भी वहाँ पे बात घट, जो भी वहाँ पे घटना हुई थी, उसका एक तरह से हमें दोबारा से रिव्यू दिखा देता कि हाँ जैसे पिछले साल यहाँ पे कैसे क्या कुछ हुआ था, अब हम हैं तो नेक्स्ट ईयर में, लेकिन हमें ये पता चल जाता कि पिछले साल कैसे कैसे हुआ था, हम उसकी इमेजिनेशन कर सकते हैं, ठीक। तो ये था हमारा चेकलिस्ट होता क्या है। उसके बाद है समुदाय का सर्वेक्षण, यानी कि community के अंदर सर्वे किस तरीके से करते हैं, क्या कुछ होता है और इसके अंदर क्या होता है, ठीक है, किस सिद्धांत पे करते हैं, इसके क्या क्या मेथड होते हैं। समुदाय में सर्वेक्षण, community survey क्या होता है, जब भी हम समुदाय में जाके देखो, सामुदायिक सर्वेक्षण सामाजिक अनुसंधान की इकाई है। अनुसंधान का मतलब क्या होता है, रिसर्च, ठीक है। तो समुदाय के अंदर जाके समुदाय के अंदर की ही बातों की रिसर्च करना क्या कहलाता है, वहाँ का सर्वे कहलाता है। यानी कि जो भी बातें वहाँ पे हो रही हैं उनके बारे बारे में ही दोबारा से ज्ञान प्राप्त करना क्या कहलाता है, community का सर्वे कहलाता है। समुदाय समुदाय का अध्ययन हेतु किया जाने वाला सर्वेक्षण समुदाय सर्वेक्षण कहलाता है। यानी कि समुदाय के लिए जो सर्वे किया जाता है, community के लिए जो सर्वे किया जाता है उसको हम community survey या फिर समुदाय सर्वे कहते हैं। समुदाय सर्वे के अंदर क्या करते हैं हम, घर घर जाके वहाँ पे सर्वे करते हैं और इसमें हम नई नई तकनीकों का यूज करते हैं और उन जो भी हमारा टॉपिक होता है उसके रिगार्डिंग हम अपने उद्देश्यों को वहाँ पे दर्शाते हैं और अपने उद्देश्य फिर वहाँ पे कंप्लीट करते हैं। जो भी हमारा सर्वे होता है उसको हम पूरा करते हैं। उसके लिए हम वहाँ पे आंकड़े एकत्रित करते हैं, यानी कि बातों को इकट्ठा करते हैं ताकि हमारा सर्वे कंप्लीट हो सके और हमें समुदाय के लोगों के बारे में पता चल सके और वहाँ पे जो भी घटित हो रहा है उसके बारे में हमें पता चल सके, जो भी समुदाय समुदाय के बारे में हम अध्ययन कर सके। इसके जैसे हम किसी भी टॉपिक पे वहाँ पे सर्वे कर सकते हैं, जैसे कि आप वहाँ पे गरीबी कितनी है, बेरोजगारी कितनी है, वहाँ पे अनएजुकेटेड पीपल्स कितने, कितने अशिक्षित लोग हैं, रोग अशिक्षित लोग हैं वहाँ पे, और वहाँ पे जातिवाद यानी कि जाति में कितना भेदभाव वहाँ पे हो रहा है, शराबी कितने हैं वहाँ पे, वैश्यावृत्ति कितनी चली हुई है, कितने वहाँ पे जुआ खेलने वाले हैं, इन सबको हम सर्वे के अकॉर्डिंग वहाँ पे जान पहचान सकते हैं कि कौन सा एरिया किस तरह का है। यानी कि community के बारे में हम सर्वे के अकॉर्डिंग पढ़ सकते हैं। सर्वे से हम community के बारे में सारा का सारा ज्ञान इकट्ठा कर सकते हैं, इसलिए हम वहाँ पे सर्वे करते हैं ताकि हमें community के बारे में सारी बातों का पता हो। उसके बाद है समुदाय से संबंधित सर्वेक्षण निम्नलिखित है, यानी कि community के अंदर हम कौन कौन से सर्वे करते हैं। पहला तो क्या, आर्थिक स्थिति, आर्थिक सामाजिक सर्वेक्षण, यानी कि उनका इकोनॉमिक स्टेटस देखने के लिए कि किसके पास कितना पैसा, कौन अमीर है कौन गरीब है। स्वास्थ्य सर्वेक्षण, जिसके अंदर हम लोगों के हेल्थ को देखते हैं, कितने लोग वहाँ पे बीमार है और कितने वहाँ पे हेल्दी हैं। आधार रेखा सर्वेक्षण, आधार रेखा का मतलब क्या है, वहाँ पे कितने तो लोग क्या है बीपीएल जैसे होता है ना, ये कार्ड बनते हैं, तो कितने लोग वहाँ पे गरीबी रेखा के नीचे आते हैं और कितने गरीबी रेखा से वहाँ पे ऊपर हैं। पोषण सर्वेक्षण, कितने लोगों को अच्छी तरह से वहाँ पे पोषण मिल रहा है, न्यूट्रिशन किसको अच्छे से मिल रहा है और किसको अच्छे से नहीं मिल रहा। प्रतिरक्षण सर्वेक्षण, इम्यूनाइजेशन, कि जैसे बच्चे हैं और प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं, उनका इम्यूनाइजेशन अच्छे तरीके से हो रहा है कि नहीं, उनकी इम्यूनिटी अच्छे से बढ़ाई जा रही है कि नहीं। और क्या है फैमिली प्लानिंग सर्वेक्षण, यानी कि परिवार नियोजन सर्वेक्षण, जिसमें हम कपल्स को हेल्थ हेल्थ के रिगार्डिंग वहाँ पे उनको एजुकेटेड करते हैं कि आपको छोटी फैमिली बनानी होती है और दो बच्चों के बीच में तीन साल का गैप होना होना चाहिए। यानी कि उनको हम सारे के सारे रिप्रोडक्टिव हेल्थ के रिगार्डिंग उनको हम हेल्थ एजुकेशन देते हैं। और इस तरह का सर्वे वहाँ पे करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, परिवार नियोजन सर्वे। तो ये कुछ सर्वे थे जिनको हम community के अंदर करते हैं। उसके बाद है प्रिंसिपल्स, यानी कि उनके सिद्धांत क्या है, किन किन सिद्धांत के ऊपर वो सर्वे करते हैं। ये क्या, जो सर्वे हम करते हैं उसका क्या क्या वहाँ पे महत्वपूर्ण योगदान होता है। जो भी समुदाय के लोग होते हैं उनके लिए उपयोगी होता है। जैसे कई जगहों पे कुछ लोग वंचित रह जाते हैं, जैसे उनको पोषण नहीं मिल रहा, या फिर कुछ महिलाएँ हैं जिनको घरों से बाहर नहीं जाने दे दिया जा रहा बिना एजुकेशन के, उनको एजुकेशन नहीं दी जा रही, वहाँ पे बेरोजगारी है, गरीबी है। तो इस तरह से क्या वहाँ पे सर्वे हम करते हैं तो हम लोगों को एजुकेटेड करते हैं, वहाँ उनको बताते हैं कि अगर आप ऐसे करोगे तो ऐसा आपके साथ हो सकता है। उनको हम सारी बातें वहाँ पे बताते हैं और वो जो बातें हम उनको बताते हैं, उनको एजुकेट करते हैं, तो वो समुदाय के लोगों के लिए वहाँ पे उपयोगी होती है। उनको उपयोग करके वो इन चीज़ों से बच सकते हैं। ठीक है, किन चीज़ों से, जैसे गरीबी, बेरोजगारी और अशिक्षा, इस तरह की चीज़ों से वो बच सकते हैं, उनको पोषण अच्छे से मिलेगा। सर्वेक्षण की विश्वसनीयता, और क्या जब सर्वे करते हैं तो लोगों का आपसी विश्वास वहाँ पे बढ़ता है और वहाँ पे हम उपायुक्त विधि का चुनाव करते हैं, यानी कि जो सबसे अच्छी विधि है, जिस जो कि हमारे लिए सबसे अच्छी विधि है, जिस भी मेथड से हम अच्छे तरीके से सर्वे कर सकते हैं उस विधि का हम वहाँ पे यूज करते हैं। विषय क्षेत्र की अध्ययन सीमाएँ, यानी कि जो भी हम विषय ले रहे हैं, जो भी हम टॉपिक है, जिस भी टॉपिक पे हम सर्वे कर रहे हैं, तो हमें उस टॉपिक से रिलेटेड ही वहाँ पे क्वेश्चन पूछने चाहिए। उनके कोई पर्सनल ऐसे वैसे क्वेश्चन, यानी कि उनके घर का झगड़ा या फिर कुछ भी है, उनसे रिलेटेड हमें मेनली क्वेश्चन नहीं पूछना चाहिए। मेनली हमें सिर्फ क्या अपने सर्वे से के रिगार्डिंग वहाँ पे क्वेश्चन पुट करने चाहिए। अगर फिर भी कोई बता देता है तो हमें मतलब ये नहीं है कि उनकी वो बात सुननी ही नहीं है, हमें ये उनको नहीं दिखाना होता कि हाँ हम आपकी बात नहीं सुनेंगे, वहाँ पे हमें उनको विश्वास दिलाना होता है हर तरह से, ठीक है। लेकिन अपने लिए भी वहाँ पे सेफ्टी यूज करनी चाहिए। उसके बाद है सर्वे की निरंतरता, यानी कि उसकी कंटिन्यूएशन बनी हुई रहनी चाहिए। ये नहीं कि एक साल हमने सर्वे कर दिया और नेक्स्ट ईयर वहाँ पे सर्वे नहीं हो। जैसे जितना भी उनका टाइम गैप होता सर्वे का, उस टाइम गैप के बाद नेक्स्ट टाइम फिर से वहाँ पे सर्वे किया जाना चाहिए, ताकि ये सर्वे हमारे रेगुलरली चलते रहे, यानी कि वहाँ पे कंटिन्यूसली ये चलते रहे। जैसे पाँच साल बाद सर्वे होता है या दो साल बाद सर्वे होता है, जब भी सर्वे होता है उसका टाइम आता है तो हमें कंटिन्यूशन में वहाँ पे सर्वे करवाना चाहिए, ताकि हम लोगों की जानकारी वहाँ पे इकट्ठी कर सके।
उसके बाद है मेथड्स, हम किन किन मेथड्स का यूज़ करते हैं सर्वे के अंदर। जब भी हम community के अंदर सर्वे करते हैं, समुदाय सर्वे करते हैं, तो उनमें हम क्या अलग अलग मेथड्स का यूज करते हैं, जिसके द्वारा हम समाज के अंदर होने वाली जो भी रिसर्च है, जो भी वहाँ पे रिसर्च हम कर रहे हैं, उसका हम अच्छे से अध्ययन कर सकें और गाँव में जो भी वहाँ पे हम सर्वे कर रहे हैं उसके अंदर सबसे बेहतर तरीका जिससे लोगों को, लोगों का पूर्ण सहयोग और लोगों द्वारा स्वयं जानकारी देना वहाँ पे हमें मिल सके। यानी कि हमें ऐसा मेथड यूज करना चाहिए कि जब भी हम वहाँ पे क्वेश्चन पूछ, पूछते हैं तो जो लोग हैं वहाँ पे, जो भी वहाँ पे व्यक्ति है, समूह है, वो अपने आप से ही उनका अच्छे तरीके से वहाँ पे आंसर दे और अपने आप से ही वहाँ पे जानकारी देना अच्छा समझे। आवश्यक जानकारी धीरे धीरे प्रत्येक प्रत्येक भेंट के समय इकट्ठी की जाती है। यानी कि जब भी हम उनसे मिलते हैं, प्रत्येक भेंट का मतलब क्या है, जब भी हम उनसे मिलते हैं तो उसी टाइम पे हमें क्या वो आवश्यक जानकारियाँ देते रहे। और हो सकता है हम अगर वहाँ पे कोई नंबर वगैरह अवेलेबल करवाते हैं, जैसे सरकार ने बहुत सारे नंबर दे रखे हैं कि हाँ आप इस नंबर पे कॉल करके अपनी समस्याओं का निवारण करवा सकते हो, तो हम क्या उनको वो वाले नंबर भी प्रोवाइड करते हैं अगर सर्वे के टाइम पे सरकार ने हमें कोई नंबर दिया है तो। तो क्या है, और उनको बोल देते हैं कि अगर आपकी community के एरिया में जैसे सरपंच वगैरह, तो हम उनको बोल देते हैं अगर कोई भी घटना होती है तो उसकी जानकारी इस नंबर पे दे, ताकि हमारा सर्वे कंटिन्यूसली चलता रहे वहाँ पे, ठीक है। परंतु सर्वेक्षण संबंधी कार्यों से देरी नहीं करनी चाहिए। यानी कि जो भी सर्वे अगर हमें करना है और सर्वे में किसी तरह की देरी हो, हमें वहाँ पे देरी नहीं करनी चाहिए। जितना हो सके हमें जल्दी से जल्दी सर्वे कर लेना चाहिए टाइम के अकॉर्डिंग। जितना हम लेट करेंगे इतने ही क्राइम वहाँ पे बढ़ते हैं। कुछ सर, समुदाय सर्वेक्षण के कुछ विधियाँ हैं, जैसे क्या वहाँ पे हम क्या क्या करते हैं, डाटा का कलेक्शन करते हैं, यानी कि डाटा कलेक्शन करते हैं, आंकड़ों को इकट्ठा करते हैं, साक्षात्कार सर्वेक्षण, वही एक तरह से इंटरव्यू हम वहाँ पे लेते हैं लोगों का, ठीक है। और फोकस समूह, समूह जो भी है वहाँ पे लोगों का समूह है, उसके ऊपर हम फोकस करते हैं कि कौन-कौन इंसान वहाँ पे अच्छे से आंसर कर रहे हैं, कितना वो आंसर कर रहे हैं, उस समूह पे हम मेनली फोकस करते हैं कि उन्होंने किस तरीके से हमारी बातें सुनी है और किस तरीके से उन्होंने अपने आंसर्स दिए हैं। उस समूह के ऊपर हम मेनली फोकस करेंगे कि उस समूह में क्या उन्होंने क्वेश्चन हमसे पूछा है, ठीक है। और जिस तरीके से वहाँ पे जो भी रिजल्ट आता है तो उस पर हम मेनली फोकस करते हैं। और जो भी वहाँ पे केस होता है, यानी कि जिस भी टॉपिक पे हम सर्वे करते हैं तो उस केस का अध्ययन करेंगे, उस केस की हम स्टडी करेंगे कि हम किस किस तरीके से वहाँ पे समस्याओं का निवारण कर सकते हैं और किस तरीके से हम वहाँ की समस्याओं को ले सकते हैं, यानी कि हमारा सर्वे किस तरह से कंप्लीट होगा। इन सब बातों की हमें पहले ही जानकारी होनी चाहिए कि हमें किस तरीके से सर्वे करना और किस तरीके से लोगों को हमारा आंसर करना, ये सब किसके अंदर आता है, मेनली चेक लिस्ट के अंदर आता है।